छह तो उठा नहीं फिर JCB ने दबिया तो तल निकला भाई। और
यमुना की तलहटी में स्टंट करते समय nishu deshwal की दुखद मौत हो गई। वहीं घटनास्थल से कुछ ही दूर खेत में काम कर रहे किसान धीरा ने आँखों देखी कहानी बयां की है। किसान धीरा गांव तामशाबाद के रहने वाले हैं। धीरा सिंह बताते हैं कि nishu deshwal का ट्रैक्टर रेत में धंस गया और ऊपर उठकर पीछे गिर गया। पीछे गिरने के कारण nishu म्यूजिक सिस्टम ऑफ tractor के आगे के हिस्से के बीच फंस गया। उनके पास और ट्रैक्टर भी थे, लेकिन वो nishu deshwal के ट्रैक्टर को सीधा करने में नाकाम साबित हो रहे थे। उसके बाद पास में काम कर रही JCB पहुंची और पलटे हुए ट्रैक्टर को सीधा करने का काम किया गया। किसान धीरा बताते हैं कि ये लोग दो दिन पहले भी स्टंट करने यहाँ पहुंचे थे और हादसे वाले दिन तीन ट्रैक्टर उनके पास थे। nishu deshwal का गांव कुराड़ हादसे वाले स्थान से तीन किलोमीटर दूर है, लेकिन यमुना को उन्होंने स्टंट के लिए सही स्थान चुना हुआ था। वहीं लोगों के अंधविश्वास पर बोलते हुए किसान ने कहा कि यमुना किसी की भेंट नहीं लेती है।
अब कोटा और सीकर जाने की जरूरत नहीं। पिछले 30 साल के श्रेष्ठ अनुभव से लाखों डॉक्टर और इंजीनियर बनाने के बाद कोटा का प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान अब महेंद्रगढ़ में भी। कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए 29 फरवरी, ग्यारहवीं और प्री फाउंडेशन के विद्यार्थियों के लिए 28 मार्च से नया बैच प्रारंभ, केवल लिमिटेड सीट के साथ। अधिक जानकारी के लिए अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें।
और अगर गड्ढे में गिरोगे तो मौत तो होगी ही। ऐसा कुछ नहीं है कि इस इलाके में मौत होती है, ये सब गलत बात है। और इस समय तो यमुना का पानी भी सूखा हुआ है। nishu को जब JCB की मदद से ट्रैक्टर सीधा कर निकाला गया तो उसके सिर में चोट थी। यही चोट उसके मौत की वजह बन गई। वहीं बता दे कि जिस ट्रैक्टर पर nishu deshwal को खुद से भी ज्यादा भरोसा था, वही nishu के लिए मौत का कारण बना। जब स्टंट करने nishu जमुना किनारे गया तो वहां सबसे पहले उसने ट्रैक्टर को धोया और फिर स्टंट शुरू किए। उसके दोस्त वहां खड़े होकर वीडियो बनाने लगे, लेकिन दस मिनट बाद ही वह मौत के खेल में जिंदगी की बाजी हार गया और दुनिया को अलविदा कह गया।
छह तो उठा नहीं फिर JCB ने दबिया तो तल निकला भाई। और।
यमुना की तलहटी में स्टंट करते समय nishu deshwal की दुखद मौत हो गई। वहीं घटनास्थल से कुछ ही दूर खेत में काम कर रहे किसान धीरा ने आंखों देखी कहानी बयां की है। किसान धीरा गांव तामशाबाद के रहने वाले हैं। धीरा सिंह बताते हैं कि nishu deshwal का ट्रैक्टर रेत में धंस गया और ऊपर उठकर पीछे गिर गया। पीछे गिरने के कारण nishu म्यूजिक सिस्टम ऑफ tractor के आगे के हिस्से के बीच फंस गया। उनके पास और ट्रैक्टर भी थे, लेकिन वो nishu deshwal के ट्रैक्टर को सीधा करने में नाकाम साबित हो रहे थे। उसके बाद पास में काम कर रही JCB पहुंची और पलटे हुए ट्रैक्टर को सीधा करने का काम किया गया। किसान धीरा बताते हैं कि ये लोग दो दिन पहले भी स्टंट करने यहां पहुंचे थे और हादसे वाले दिन तीन ट्रैक्टर उनके पास थे।
Nishu deshwal का गांव कुराड़ हादसे वाले स्थान से तीन किलोमीटर दूर है, लेकिन यमुना को उन्होंने स्टंट के लिए सही स्थान चुना हुआ था। वहीं लोगों के अंधविश्वास पर बोलते हुए किसान ने कहा कि यमुना किसी की भेंट नहीं लेती है।